जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आइए आज के इस सब्जेक्ट में हम बात करते हैं आँखों के रोगों के ऊपर। कैसे? आजकल आप देख रहे हैं बहुत लोगों की आँखों वाली समस्याएं चल रही हैं। एक तरह से eye flu इसे हम कह सकते हैं। आँखें आना, आँखें लाल हो जाना, आँखें दुख जाना। तो यदि सामान्य रूप से eye flu आपको यदि इस समय हो रहा है, सामान्य रूप से आँखों में कोई प्रॉब्लम आ रही है सामान्य रूप से, और बड़ी अगर कोई दिक्कत है फिर तो हमें देखो चिकित्सक की आवश्यकता तो पड़ती ही पड़ती है, आँखों का मसला होता है। लेकिन आजकल जो ये eye flu चल रहा है, जगह-जगह बहुत लोगों की आँखें पक रही हैं, लाल सी हो रही हैं, तो उन उस समस्या के लिए एक बहुत ही सुंदर भगवती का मंत्र है, आज हम आपको बताने वाले हैं। उस मंत्र को आप चाहे पांच बार रोज पढ़ें, रोज पढ़ लीजिए। अभी पंद्रह बीस पच्चीस दिन और ये आंखों वाली समस्या बरसात के समय में हर साल आती ही आती है। तो आप सबकी सेवा के लिए हम उपस्थित हैं उस विशेष मंत्र को लेकर के। आइए पहले आज का हम पंचांग देखें, फिर आगे की चर्चा करते हैं। पाँच अगस्त सन दो हज़ार तेईस दिन शनिवार, संवत दो हज़ार अस्सी, श्रावण मास, कृष्ण पक्ष, तिथि आज चतुर्थी, नक्षत्र उत्तरा भाद्रपद, राहु काल नौ से साढ़े दस, दिशाशूल पूर्व दिशा। अब देखिए, एक तो ये बदलता जब मौसम होता है, बरसाती मौसम होता है, और बरसात के बाद जब ये उमस होती है, एक बड़ी अजीब सी गर्मी आजकल हो रही है जहाँ जहाँ बरसातों का समय है, और उस समय में आँखों के रोग हर वर्ष इन महीनों में आते ही आते हैं। लेकिन इस बार कुछ eye flu का ज़्यादा मैं देख रहा हूँ प्रकोप चल रहा है। तो आपको आज हम एक छोटा सा मंत्र बताने वाले हैं, इसे अपनी कॉपी पे नोट कर लीजिए। चाहे एक कटोरी में पानी रखें और इस मंत्र को इक्कीस इक्यावन बार भगवती का ध्यान करके रोज पढ़ लीजिए, और वो जल, उस जल का थोड़ा सा आंखों पे छींटा मार लें, या वो जल आप अमृत समझ करके, चरणामृत समझ करके आप बच्चों को सबको पीने के लिए दीजिए। जिसकी आंखें, जिसकी आंखों में गुहेरी निकल रही है, आपने देखा ना साइड में एक फुंसी सी हो जाती है मोटी सी, उसको हम गुहेरी कहते हैं। और वो जब मोटी सी हो जाती है तो कई बार उस पर लौंग घिस के लगाई जाती है, बहुत सारी चीज़ें की जाती हैं। लेकिन मैं एक राय आप सबको ज़रूर दूंगा, अगर आँखों में किसी भी प्रकार की आपकी समस्या है तो देखो भैया, मेडिकल ट्रीटमेंट सबसे पहले अपना ले लेना। समझ में आई बात? मेडिकल ट्रीटमेंट पहले ले लेना और जो मैं आपको बता रहा हूँ ये मंत्र साधना भी आप करके देख लेना, आपको फायदा ईश्वर की कृपा से ज़रूर होगा। सनातन धर्म में हम मंत्र में पूर्ण विश्वास रखते हैं और वो भी जगजननी की साधना तो अपने आप में अपरंपार होती है। तो अब इस मंत्र को रोज कैसे करना है? जिसकी आंखें दुख रही हैं या गहरी आ रही है, तो जिनको गहरी निकल आती है, साइड में फुंसी से निकल आती है, तो मेडिकल ट्रीटमेंट फर्स्ट ध्यान रखना। और ध्यान रहे, अगर गुहेरी आपको निकली है, इसे गुहेरी कहते हैं, गुहेरी कहीं गुहेरी कहते हैं, कहीं से अंजनियारी कहते हैं, है ना, बचपन के शब्द हैं, दादी नानी से सुना करते थे। तो ये अगर किसी को निकल आती है तो उसके लिए क्या किया जाए, एक लौंग ले लें, लौंग को किसी पत्थर पर घिसें, हल्का सा उसमें यदि गंगा जल हो गंगा जल मिला लें, हल्का सा उसे गंगा जल पे घिसें और जो मंत्र मैं अभी आपको मंत्र लिखवाऊंगा उस मंत्र को बोलते रहें देवी माता का ध्यान करके, और वो हल्का सा जो पेस्ट बन जाएगा उसे अपनी हल्का सा गुहेरी पे आप लगा लीजिए, आपको आराम मिलेगा। लेकिन अगर गुहेरी नहीं है, अंजनयारी नहीं है, कोई और आपको किसी और तरह की एलर्जी हुई है, फोड़ा फुंसी हुई है, तो ये पेस्ट नहीं लगाना है। सिर्फ आपको ये महसूस हो जाए ये अंजनयारी ही है, ये गुहेरी ही है, तब आप इसको लगाइएगा, ठीक है। दूसरी बात, अगर आपकी आंखें दुखनी आ रही हैं, जिसे आजकल का रोग चल रहा है, आंखें दुखना जिसे कहते हैं, आंखों में मैल सा सुबह सुबह बहुत ज़्यादा निकलता है, आंखें दिन भर अजीब अजीब सी रहती हैं, या बिल्कुल जो eye flu वाला रोग होता है वो आपको हो गया है, तो इस मंत्र को रोज आप 21, 31 या 51 बार पढ़िए, ईश्वर की कृपा, देवी माता की कृपा होगी और धीरे धीरे आपकी आंखें अपने रूप में सही हो जाएंगी। बाकी मेडिकल ट्रीटमेंट, ये बार बार बातें बोलनी पड़ती हैं क्योंकि कुछ लोग बिल्कुल ही हर चीज़ के भरोसे बैठ जाते हैं, तो दवा भी और दुआ भी दोनों चीज़ें होनी चाहिए। तो आइए आप भगवती का वो बहुत ही अच्छा मंत्र लिखें जो आंखों के रोगों के लिए बड़ा अच्छा होता है। नोट करें, ओम शम शाकनी भयाम नमः। दोबारा सुने, ओम शम शाकनी भयाम नमः। कहीं कहीं ये ओम शाम शाकनी भयाम नमः भी मिलता है। तो ये देवी का मंत्र है। आप इसे माँ भगवती के चरणों में बैठ कर के, हे देवी माँ, आपकी कृपा से मेरा ये नेत्रों का रोग, जो ये आजकल का जो eye flu है, ये चल रहा है, आंखों का रोग, ये आपकी कृपा से दूर हो और मेरी आंखें स्वस्थ हों। तो उस रूप में ये आपको बहुत आरामदायक देगा। या जल के ऊपर पड़ के आइज़ बंद कर लें, आंखें बंद कर लें, हल्का हल्का पानी का छींटा भी मारेंगे उसी जल का, या पानी का छींटा मारें और ये मंत्र पढ़ते रहें तो भी आपको आराम मिलेगा। अब बात रही दूसरी, जिन लोगों की आँखों में ज़्यादा दिक्कत आती है, तरह तरह के रोग हो जाते हैं, आइज़ प्रॉब्लम होती है तरह तरह की, ये चश्मे का नंबर बहुत ज़्यादा गड़बड़ होने लगता है, या और भी इसके अलावा रेटिना में और बहुत सारी प्रॉब्लम आपको महसूस होती हैं, तो उसके लिए फिर एक विशेष प्रकार का यंत्र बनता है। उस यंत्र की साधना कांस्य का दीपक जला करके हल्दी की माला पे जप किया जाता है, वो सारा सिस्टम अलग होता है। वो हमने पहले अपने अनेकों एपिसोड में आँखों से संबंधित जो एपिसोड किए उसमें हमने वो सारी बातें बताई हैं। आज तो सिर्फ हमारा इतना मंतव्य था, देखो भैया हम आपसे जुड़े हैं, आप हमसे जुड़े हैं, तो हमारे ही जानकारों में बहुत लोगों को इस प्रकार की शिकायत हम आजकल देख रहे हैं, सब लोग ब्लैक चश्मे लगा रहे हैं, वो रोग हो रहा है, तो उस हेतु हमने ये मंत्र आज के लिए आपको बताया। इसके अलावा हमारी नसों में, नाड़ियों में, दांतों में, कमर में नाना भांति के रोग होते हैं, उसके लिए भी भगवती के छोटे-छोटे मंत्र हैं और जो बड़े चमत्कारिक हैं। ऐसे ही हम आपको बहुत लोगों के बैक पेन होता है, कमर दर्द रहता है, तो कमर दर्द के लिए एक बड़ा ही अद्भुत भगवती का मंत्र है, ओम धम धनुर्धारी भयाम नमा। ये हम अनेकों बार पहले बता चुके हैं। जिनकी कमर में दर्द रहता हो, बैक पेन रहती हो, और बहुत लोगों के नीचे स्पाइनल कॉर्ड में प्रॉब्लम आ जाती है, तो मेडिकल ट्रीटमेंट लेते रहिए, लेकिन इसमें क्या जाता है, इसमें तो कोई पैसा नहीं लगता है, केवल भगवान का ध्यान है और मंत्र पढ़ना है। तो जिनके ऐसे ऐसे भी लोग बहुत हैं जो बिल्कुल बेचारे बैठ भी नहीं पाते हैं, लेटे लेटे भी आप देवी का ध्यान करके कमर के लिए, स्पाइनल कॉर्ड की दिक्कत के लिए, बैक पेन के लिए ओम धम धनुर्धारी भयाम नमा, इस मंत्र को आप पढ़ सकते हैं और किसी अपने परिचित को ये भगवती का मंत्र आप बता भी सकते हैं। मंत्रों में इतनी बड़ी ताकत है कि एक समय में, आज भी ऐसे बहुत हैं, अब तो खैर उस टाइप से लोगों का जंगल में जाना आना कम रहता है, लेकिन जो भी आज भी ग्रामीण आंचल में बिच्छू काट ले तो बिच्छू काटने का मंत्र, और वास्तव में उसका असर जो है धीरे धीरे जाता रहता था। सर्प काट ले, सर्प काटने के मंत्र विशेष अलग प्रकार के होते थे। लेकिन हम आज के परिवेश में आपको ये जरूर कहेंगे, क्योंकि उस समय वो मंत्र शुद्ध होते थे, आज बहुत मंत्र अशुद्ध भी हमारे पास हैं। हमारे से मतलब हम देखते हैं बहुत जगह मंत्र तो लिखा है उस व्यक्ति ने, लेकिन कई जगह वो मंत्र अशुद्ध मिलता है। अब अशुद्ध मंत्र आप सिद्ध करेंगे उसका लाभ नहीं होगा, नुकसान नहीं होगा लेकिन लाभ नहीं होगा। अब भाई देवे आपने सर्प काटने का मंत्र सिद्ध किया हुआ है, ना तो आपने ढंग से सिद्धि की है, मंत्र आपका गलत है और किसी को सर्प ने काट लिया और आप उसकी फूंक मार रहे हैं और उस व्यक्ति की जान भी जा सकती है क्योंकि आपका मंत्र गलत है। इसलिए सर्प जैसी स्थिति में मैं अब यही राय दूंगा कि सबसे पहले हमें मेडिकल उपचार ले लेना चाहिए, सबसे पहले। और अब तो मेडिकल उपचार बहुत बहुत अच्छे मेडिकल, उस समय क्या था, अब बहुत लोग कहेंगे अरे नहीं साहब अंधविश्वास है। भैया अंधविश्वास नहीं था, इन मंत्रों में ताकत होती है। लेकिन उस वक्त की जो एक रूपरेखा थी, लोग दूर दूर दराज में रहते थे, इतनी जनसंख्या नहीं थी, इतने मेडिकल इंस्टीट्यूट या इतने डॉक्टरों की सुविधा नहीं थी, ट्रांसपोर्टेशन नहीं था कि लोग गांव दर गांव रहते थे, शहर तक आने में उन्हें कई कई दिन भी लग जाते थे, बहुत सारे घंटे लग जाते थे। और इसीलिए इन मंत्रों में उस समय बड़ा ही लोगों का अच्छा उपचार हुआ करता था। जो मंत्र के झाड़ फूंक वाले लोग होते थे वो इस प्रकार की किसी पैसे की डिमांड नहीं करते थे, निस्वार्थ भाव से काम होता था तो वो काम सिद्ध भी होता था। अब निस्वार्थ भी नहीं है, स्वार्थ पहले जुड़ा हुआ है, झाड़ फूंक में भी बहुत सारा पैसा लोगों का कई बार ख़राब हो जाता है। फिर पहले लोगों की आत्मा, लोगों का रहन सहन, लोगों का परिवेश बहुत कुछ अलग था। और आज तो कहने की ज़रूरत नहीं है कि व्यक्ति ही सांप बना हुआ है, कब कौन किसको डस ले, कब किसको कोई, समझ रहे हैं ना मेरी भाषा। तो अब तो सब कुछ बदल गया है, इसलिए अब ये चीज़ें काम करती हैं, लेकिन कम रूप में काम करती हैं और वही करती हैं ये काम जो बिल्कुल शुद्ध तरीके से मंत्र को पढ़े, शुद्ध तरीके से मंत्र को सिद्ध करे, तो आज भी ये काम करती है। आज भी ऐसी ऐसी चीज़ें हैं कि आपको ताज्जुब होगा और बड़ा ही आपको आश्चर्य होगा कि चोर का पता निकाल लेना, मुट्ठी में चावल देना, वो चावल रंग जाना। लेकिन अब क्या है, सब कुछ झगड़े का कारण बन जाता। आज भी बहुत से ऐसे आंचल हैं जहाँ पूछा देना जिसको कहा जाता है कि भाई किसने ये काम किया, किसने ये हरकत की है, किसने ऐसा किया। तो अब ये सारी चीज़ें धीरे धीरे विलुप्त हो रही हैं। पहले अगर कोई ऐसा विद्वान होता था तो वो बता देता था, लेकिन अब क्या है, अब बताने का मतलब क्या हो गया, झगड़ा हो जाएगा, होगा ना होगा झगड़ा। तो इसलिए अब पहले अगर किसी ने किसी को बता दिया तो वो स्वीकार भी कर लेता था, हाँ मेरी गलती है। अब भैया सब कुछ बदल गया है, बस एक ही चीज़ है, भगवान वही है, है ना, भगवान तो वही है ना जो पहले थे, भगवान वही हैं, लेकिन हमारी आदतें अब बदल गई हैं। हम भगवान की कोई भी प्रार्थना अब स्वार्थ भाव से करते हैं, निस्वार्थ भाव से नहीं करते हैं। आज आप मेरी बात का बुरा मत मानिएगा, हम कहीं तीर्थों पे जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, सैर सपाटा हमने तीर्थों को बना लिया है। हम भाव बहुत कम लोगों के हैं जो भाव से तीर्थ पर जाते हैं, और जाते भी हैं तो ज़्यादातर फिफ्टी सिक्सटी परसेंट वो लोग जाते हैं कहीं ना कहीं अपनी कामनाएं लेकर के जाते हैं, अपनी भौतिक कामनाएं लेकर के जाते हैं। भगवान पर प्रसाद कम और कामनाओं का बहुत ज़्यादा हम लाद देते हैं। इसलिए अब बहुत कुछ बदल गया है। लेकिन अगर एक सही भक्त हो, सही भक्ति करे, सही साधना करे और अपने प्रभु के चिंतन में लगा रहे, बाकी अपने जीवन पर भी ध्यान दें, अपने कार्य पर भी ध्यान दें, अपने उद्योग पर ध्यान दें, सही तरीके से काम करें, अपने ईमान को न बेचे और परमार्थ की तरफ ध्यान लगाते हुए कार्य करें, तो ये मंत्र चमत्कार दिखाते हैं और भगवान ऐसे साधक के लिए हरदम खड़े रहते हैं। आइए समय हो चला आज की ध्यान साधना का। आज की ध्यान साधना में जुड़ते हैं हम पराम्बा उस महाशक्ति से, हे भगवती, हे जगत जननी, आप सबका कल्याण करें।
ॐ सिन्दूरारुणविग्रहां त्रिनयनां माणिक्यमौलिस्फुरा स्तारानायकशेखरं स्मितमुखी बापेन वक्षोरुवां पाणिभ्यामलपूर्णरत्नचषकां रत्नोत्परां बिभ्रति सौम्यां रत्नघटस्थरक्तचरणां ध्यायेत्पराम् अम्बिकां। खड्गं चक्रगदेषु चापपरिगान् शूलम्बुशुण्डिं शिरा शङ्खं संददतीं करे स्त्रीनयनां सर्वाङ्गभूषावृतां नीलासमद्युतिमस्य पाददशकां सेवे महाकालिकां यामास्तो स्वपितैहरो कमलजो हन्तुं मधुं कैटवम्। विद्युद्दामसमप्रभां मृगपते स्कन्दस्थितां भीषणां कन्याविः करवालखेटविलसा धस्ताविरासेवितां हस्तेश्चक्रगदाशिखेटविशिखां चापं गुणं तर्जनीं बिभ्राणामलिलात्मिकां शशिधरां दुर्गां त्रिनेत्रां भजे।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवती का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो साधकों, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको हम अपने हिसाब से समझाना चाहते हैं, बताना चाहते हैं। आप हमारे दोनों चैनल से बहुत अच्छे से जुड़े रहिएगा और सनातन धर्म के नाते हमारे दोनों चैनल से अधिक से अधिक लोगों को जोड़ने का आप लोग प्रयास करें, ताकि जो भी कुछ है कुछ ना कुछ आपको हम देते ही रहेंगे, आपको मिलता ही रहेगा।
आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
अ, मेरी बार बार आंखों की नाड़ी फट जाती थी तो डॉक्टर ने मेरे को बोला कि ये क्या कैसे हो गया। मेरे तीस साल की प्रैक्टिस में कभी भी इस आंख की रोशनी चली गई थी तो वो मेरी मैं मंत्र करती थी, आपने मेरे को बताया था, तो उस मंत्र से मेरी रोशनी वापस आ गई।
जी।
मेरे को काला मोतियाबिंद है।
अब ठीक हैं आप?
तो हाँ अब ठीक है, इस रोशनी आंख में आ गई। तो वो मैं वो बोले कि मैं बड़ा हैरान हूँ कि रोशनी ये वापस आ कैसे गई, तो आपकी कृपा से आई।
चलिए बहुत अच्छा।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ Prof.Dharmender sharma जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
विश्वे देवा।